अस्सलाम वालेकुम friends, welcome welcome back to my channel. आज हम आपके साथ शेयर करेंगे आप sochel kaise bana सकते हैं। Sochel जिसको इंग्लिश में मैलो बोलते हैं, बहुत ही टेस्टी बनता है, बहुत ही मज़ेदार। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम sochel को साफ़ करेंगे। जिस तरीके से हम बाकी सब्ज़ी को साफ़ करते हैं इसी तरीके से हम इसको भी करेंगे और डंडी को हम तोड़ देंगे। यहाँ पर हमने सारी sochel को साफ़ कर लिया है, अच्छे से इसको धो के रख दिया है। यहाँ पर हम एक पैन लेंगे, इसमें हम सरसों का तेल डालेंगे। इसमें आप काफ़ी तेल डालें क्योंकि sochel काफ़ी तेल लेती है। जो ही इसका धुआं निकल जाएगा हम इसमें sochel शामिल करेंगे। अगर आपके पास काफ़ी sochel है आप थोड़ा-थोड़ा करके डालें, जो ही sochel गल जाएगी इसके बाद आप बाकी शामिल करें। यहाँ पर हमने सारी sochel डाल दी है। अब हम इसको मिक्स करेंगे। Sochel को हमें अच्छे से तेल के साथ मिक्स करना है। जो ही हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे उसके बाद हम इसमें एक टेबलस्पून नमक शामिल करेंगे। उसके बाद ये पानी छोड़ना स्टार्ट करेगा। अब हम इसको एक दो मिनट तक पकाएंगे ताकि इसका जो कच्चापन है वो निकल जाए। ये देखिए इसने पानी छोड़ना स्टार्ट कर दिया है और sochel भी थोड़ी सी गल चुकी है। अब हमें इसी पानी में इसको पकाना है। हमें इसको तब तक पकाना है जब तक इसका पानी ड्राई ना हो जाए। उसके बाद हम इसमें मसाले शामिल करेंगे। यहाँ पर sochel गल चुकी है। अब हम इसमें लहसुन शामिल करेंगे। एक दो मिनट पकाने के बाद हम इसमें डालेंगे हरी मिर्च। यहाँ पर हमने हरी मिर्च सूखी हुई यूज़ की है। इनको हमने एक दो मिनट तक पानी में भिगो के रखा था। अगर आपके पास ताज़ा हरी मिर्च है आप वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम इसको अच्छे से एक दो मिनट पकाएंगे, फिर जाकर हम इसमें मसाले शामिल करेंगे। मसालों में हम शामिल करेंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी का पाउडर। अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। यहाँ तक sochel अच्छे से पक चुकी है, इसका पानी भी ड्राई हो चुका है। अब हम इसमें एक दो टेबलस्पून पानी शामिल करेंगे। हमारे पास मटन स्टॉक था, हमने वो शामिल किया है। अगर आपके पास मटन स्टॉक अवेलेबल नहीं है आप एक दो टेबलस्पून पानी शामिल कर दें। मटन स्टॉक शामिल करने से इसका टेस्ट बढ़ जाएगा। अब हम इसमें आधी छोटी चम्मच सौंफ पाउडर शामिल करेंगे। अच्छे से मिला लें। इसके बाद हम इसके अंदर कोई भी मसाला शामिल नहीं करेंगे। खाली स्लो हीट पे हम इसको दो चार मिनट पकाएंगे। बीच-बीच में इसको हिलाते रहेंगे ताकि ये बर्तन को चिपके ना। यहाँ पर sochel रेडी हो गई है। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको ड्राई नहीं पसंद है आप इसमें थोड़ा एक्स्ट्रा पानी यूज़ करें तो वैसे भी ये बन जाती है, लेकिन हमें ये ड्राई ही पसंद है। कश्मीर में इसको राइस के साथ खाया जाता है, आप इसको रोटी के साथ भी खा सकते हैं। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, हमारे साथ फीडबैक शेयर कीजिएगा। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बोलिएगा और हमारी चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।